किसान को दिली की सरकों पर डटे हुए एक महिना हो गया है सरकार की और से तादा संशोधनों का प्रस्ता भी किसानों ने ठुकरा दिया है किसानों का कहना है किस सरकार बिना किसी शर्ट के साथ बाचीत की टेबल पर आये किसानों की और से अब भी तीनों कानों वापिस की मांग अड़ी हुई है किसानों के द्वाराज एक बर फिर से प्रेस कॉन्फरेंस कीजएगी किसानों के अंधोरन का करन बताएंगे किसान मोर्चे के और से अपने डिजिटल प्लेटफरम पर वेबिनार का आयोजन किया जा रहा है ताकि अगर लोगों के कुछ सवाल हो तो वे जवाब दे सके किसानों के अंदोरन के बिज़ाज किसान सेना के समर्थक और किसान कृषी मंतरी निरेंदर सिंग तॉमर से मुलाकात करेंगे किसान सेना नए कृषी कानों पर अपना समर्थन देगी कौंगर्स नेतर राहो गंद एक बार फिर किर्शी कारणों के मसले पर राष्ट्रपदी रामनाद कोविन से मुलाकात करने चारे हैं उनके साथ भी पक्षिक के कई अने निता भी मौचूद है किसानों ने सरकार को लिग कर निया प्रस्ताफ देने की बात कही है जिस पर विचार किया जाएगा किसानों का ये फैसला तबाया है जब 25 दिसंबर को प्यामोदी हजारों किसानों से समवाद करेंगे और उनके खाते में किसी सम्मान निदी योजना की किस तक पेज़ेंगे तारिख 24 दिसंबर 1999 दिन शुकरवाद काटमांडू से दिल्ली के लिए उड़े आईसी 814 विमान को हथ्यार बंद आतंक वादियों ने हाईजय कर लिया था इंडियन आयरलेंज के इस विमान में 116 यात्रियों 15 क्रू मेंबर स्वाद थे इस प्लेन हाईजय के बदले यात्रियों की जान बचाने के लिए भारत सरकार ने तीन आतंकियों मसूद अज़र, उमर शेक और एहमद जर्गर को छोड़ा था इस खटना को 21 साल हो गए है भारत के लिए खुशकबरी है केंदे स्वास्ता मंदर हर्षवर्द नगले सब्ता नीमोनिया रोग के लिए विक्से सबसे पहरा सब्देशी टीका लॉंच कर सकते हैं यानि कि इस लॉंचिंग के बाद से ये टीका बाजार में उपलब्द होगा जाहिर है कि ये टीका सीरम इंस्टिटुट ओफ इंडिया ने विक्सित किया है बिटेन में वारस का निया स्ट्रेट मिलने से पूरी दुन्या खौफ चिता है इस बिटेन के स्वास्त तो सची माट हैंड़ कोफ ने कहा है कि दक्षिन अफरिका से यत्रा कराए कुछ लोगों के संपर्क में आने वालों में वारस के एक और नए विरिंड का पता चला है इसके बाद पिछले दो हफते में दक्षिन अफरीका से आने वाले सबी लोगों को खुद को ऐसिलेट करने के लिए कहा गया है करोना के ने वेरिन ने विटेंड में जैसे नुकसान पहुंचा है वैसे ही ये दक्षिन अफरीका में भी बीमारी को तेजी से फिला रहा है जमकुश्मीर के बारा मुला में सुरक्षाबलों आतंकियों के बीच मुठ बेट शुरू हो गई है वनियम विंग्रे क्रेरी विलाके में दो से तीन आतंकियों के छीपे होने की खबर मिली थी इसके बास वरक्षाबलों ने गुरुवर सुबस सर्च प्रेशन चलाया और इस दोरना आतंकियों ने फारिंग शुरू कर दी वरक्षाबलों के और से जवाबी फारिंग भी की जा रही है उत्यप्रतेश विदानसबद चुनाव में भले ही अभी 15 महिने बाकियों लेकिन राजनीतिक पार्टियां आभी से अपने-अपने सियासी समिकार्न और गढ़जोर बनाने में जुट गई है समाचवधी पार्टी ने 2022 चुनाव के लिए छोटी पार्टीयों के साथ गढ़बंदन करने का अलान किया है तो वहीं कॉंग्रेस ने सुबह में आगामी विदानसबद चुनाव में बड़ी या छोटी किसी भी पार्टी से गढ़बंदन नहीं करने का फैसला किया है और सभी चासुतीन सीटों पर अपने दंपर चुनाव लड़ेगी कॉंग्रेस यूपी मिशन 2022 के अभयान का अग्यास 28 दिसंबर को पार्टी सापना दिवस्पे करने जा रही है और अप्रेट्स लेकर फिर से हाजिर होंगे क्योंकि समचार का सिल्सला है कभी नहीं थमता